एक संत प्रातःकाल भ्रमण हेतु समुद्र के तट पर पहुँचे। समुद्र के तट पर उन्होंने एक पुरुष को देखा जो एक स्त्री की गोद में सिर रखकर सोया हुआ था। पास में शराब की खाली बोतल पड़ी थी। संत बहुत दुखी हुए। उन्होंने विचार किया कि ये मनुष्य कितना तामसिक और विलासी है जो प्रातःकाल शराब का सेवन करके स्त्री की गोद में सिर रखकर प्रेमालाप कर रहा है। थोड़ी देर बाद समुद्र से बचाओ बचाओ की आवाज़ आई। संत ने देखा कि मनुष्य समुद्र में डूब रहा है, मगर स्वयं तैरना नहीं आ, आने के कारण संत देखते रहने के अलावा कुछ नहीं कर सकते थे। स्त्री की गोद में सिर रखकर सोया हुआ व्यक्ति उठा और डूबने वाले को बचाने हेतु पानी में कूद गया। थोड़ी देर में उन्होंने डूबने वाले को बचा लिया और किनारे ले आया। संत विचार में पड़ गए कि इस व्यक्ति को बुरा कहें या भला कहें। वो उसके पास गए और बोले, भाई तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रहे हो? उस व्यक्ति ने उत्तर दिया, मैं एक मछुआरा हूँ, मछली मारने का काम करता हूँ। आज कई दिनों बाद समुद्र से मछली पकड़कर प्रातः जल्दी यहाँ लौटा हूँ। मेरी माँ मुझे लेने के लिए आई थी और साथ में घर में कोई दूसरा बर्तन नहीं होने पर इस मदिरा की बोतल में पानी ले आई। कई दिनों की यात्रा से मैं थका हुआ था और भोर के सुहावने वातावरण में पानी पीकर थकान कम करने माँ की गोद में सिर रखकर ऐसे ही सो गया। संत की आंखों में आंसू आ गए कि मैं कैसा पातक मनुष्य हूँ, जो देखा उसके बारे में मैंने गलत विचार किया, जबकि वास्तविकता अलग थी। कोई भी बात जो हम देखते हैं हमेशा जैसी दिखती है वैसी नहीं होती, उसका एक दूसरा पहलू भी हो सकता है। किसी के प्रति कोई निर्णय लेने से पहले सौ बार सोचें और तब फैसला करें। अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें।